Hello everyone, welcome again to learn with dritiman. आज हम करेंगे राजस्थान के लोकनृत्य। जिस तरीके से हमने राजस्थान के लोक गीतों के बारे में बहुत अच्छे से पढ़ा, तो जहाँ हमने जाना कि आम जनजीवन की जो संस्कृति है, उनका व्यवहार है, तो उसे लोक गीतों के माध्यम से दर्शाया गया। तो उसी तरीके से लोकनृत्य हैं, ठीक है। लोकनृत्य में भी किसी भी तरीके का जो है ताल, लय आदि का जो सख्ती से पालन नहीं होता है। जबकि शास्त्रीय नृत्य की यदि हम बात करते हैं तो वहाँ पर ये सभी चीजें जो है वो देखी जाती हैं। तो सामान्य जन द्वारा रचे गए लोक नृत्यों में मानव जीवन का सहज चित्रण किया जाता है। कोई भी पर्व लें, तीज त्योहार लें, मेले लें, तो उन अवसरों पर रंग बिरंगी वेशभूषा पहनकर और उस स्थान विशेष की परंपराओं के अनुसार लोक नृत्य की परंपरा जो है आज से नहीं बल्कि बहुत पुरानी है और पहले से ही चली आ रही है। तो लोक नृत्यों पर जो भी क्षेत्र होता है उसकी भौगोलिक स्थिति, सामाजिक बंधन, इन सब का प्रभाव पड़ता है। तो उन्हीं की बात आज हम करने वाले हैं। तो राजस्थान के लोक नृत्यों को हम तीन भागों में बांटते हैं, तीन श्रेणियों में बांटते हैं, जिसमें फर्स्ट है कि उस क्षेत्र विशेष में होने वाले लोक नृत्य, दूसरा पैसे कमाने के उद्देश्य से किए गए व्यावसायिक लोकनृत्य और तीसरा जनजातियों के लोकनृत्य। तो इन्हीं को आज हम पढ़ने वाले हैं। तो चलिए एग्जाम में यही पूछा जाएगा कि कौन सा लोकनृत्य जो है वह किस क्षेत्र में किया जाता है, या नाम दे दिया जाएगा कि कच्ची घोड़ी नृत्य जो है वह कैसा नृत्य है, व्यावसायिक नृत्य है या नहीं है, ठीक है, इस तरीके से पूछा जाएगा। तो सबसे पहले क्षेत्रीय लोक नृत्य में हम देखेंगे शेखावटी क्षेत्र के लोक नृत्य, जिसमें फर्स्ट है गींदड़ नृत्य। तो यहीं से प्रश्न जो है वो उठ जाता है कि गींदड़ नृत्य कहाँ किया जाता है, तो शेखावटी क्षेत्र में किया जाता है गींदड़ नृत्य, और यह शेखावटी क्षेत्र का सबसे प्रसिद्ध लोक नृत्य माना जाता है, ठीक है। होली के दिनों में एक हफ्ते तक जो है ये नृत्य किया जाता है। इसमें जो है नगाड़े की चोट पर जो पुरुष होते हैं वो अपने दोनों हाथों में डंडे लेकर आपस में टकराते हुए गोल गोल राउंड काटते हुए जो है वो नृत्य करते हैं। तो इसे याद रखें। सुजानगढ़, चूरू, रामगढ़, सीकर और लक्ष्मणगढ़ में विशेष तौर पर गींदड़ नृत्य प्रसिद्ध है। केवल पुरुषों द्वारा किया जाने वाला ये लोक नृत्य है, ये याद रखना है। और यहाँ पर जो महिलाओं के रूप में पुरुष ही होते हैं जो कि महिलाओं का स्वांग करते हैं, महिलाओं के जो हैं ड्रेस डालकर और ये इस तरीके से नृत्य करते हैं। और जो पुरुष महिलाओं का स्वांग करते हैं उन्हें गणगौर कहा जाता है। होली के त्योहारों पर डांडा रोपड़ से लेकर होलिका दहन तक ये नृत्य किया जाता है, ठीक है। तो मैंने आपको बताया कि होली के दिनों के बाद जो है एक हफ्ते तक जो है ये नृत्य होता है।
कैसे किया जाता है? पंद्रह बीस जो पुरुष होते हैं वो ऐसे गोल गोल तरीके से राउंड जो है वो काटते हैं और उनके दोनों हाथों में दो डंडे होते हैं और उन दोनों को भिड़ाते हुए ये गोल गोल करते हुए डांस करते हैं। और जो गीत हैं वो भी होली से संबंधित गीत जो है वह यहाँ पर गाए जाते हैं। तो इसमें जो है साधु शिकारी, सेठ सेठानी, दूल्हा दुल्हन, सरदार, पठान, बाजीगर, इस तरीके से स्वांग जो है ये लोग रचाते हैं। जब वो पुरुष जो है वो महिलाओं के वस्त्र धारण कर लेते हैं तो उनको क्या कहा जाता है? गणगौर कहा जाता है। कई बार एग्ज़ाम में ये क्वेश्चन पूछा गया है कि ऐसा कौन सा नृत्य है जिसमें पुरुष महिलाओं के वस्त्र पहनकर जो है नृत्य करते हैं या महिलाओं का स्वांग करते हैं, जिन्हें गणगौर कहा जाता है। तो वह नृत्य है शेखावटी का प्रसिद्ध नृत्य गींदड़ नृत्य। अगला देखिए चंग नृत्य। तो गींदड़ नृत्य की तरह ही चंग नृत्य भी गोल जो है वृत्ताकार घेरे घेरे में किया जाता है। पुरुष जो है वो क्या बजाते हैं? चंग वाद्य यंत्र बजाते हैं और बजाते हुए जो है गाना गाते हैं और नृत्य करते हैं। और बाद में ये सभी जो है बीच घेरे में जो है इकट्ठे हो जाते हैं, धमाल करते हैं और होली के गीत गाते हैं, ठीक है? तो हमने अभी दो नृत्य पढ़े। एक नृत्य जो हमने गींदड़ नृत्य पढ़ा, वो भी गोल घेरे में होता है और पुरुषों द्वारा किया जाता है। दूसरा हमने चंग नृत्य देखा, वह भी चंग बजाते हुए पुरुष ही इसमें नृत्य करते हैं और विशेषकर होली के अवसर पर ही ये दोनों नृत्य किए जाते हैं। शेखावटी क्षेत्र का सबसे प्रसिद्ध लोक नृत्य जो है वह कौन सा है? गींदड़ नृत्य है। अगला देखें ढप नृत्य। तो यहाँ जी ढप नृत्य है तो ढप बजाते हुए ही किया जाता है, शेखावटी क्षेत्र में ही किया जाता है। बसंत पंचमी पर शेखावटी क्षेत्र में ढप व मंजीरे बजाते हुए किया जाने वाला नृत्य जो है वह कौन सा है? ढप नृत्य है। नेक्स्ट देखें कच्ची घोड़ी नृत्य। तो कच्ची घोड़ी नृत्य जो है कैसा नृत्य है? क्षेत्रीय नृत्य भी है और उसके साथ साथ में ये एक व्यावसायिक नृत्य भी है, ठीक है? ये भी याद रखना है। हम व्यावसायिक नृत्य जब पढ़ेंगे तो वहां हम देखेंगे कच्ची घोड़ी नृत्य। ये कैसे होता है? ये पैटर्न बनाने की कला के लिए प्रसिद्ध है। कौन सा? कच्ची घोड़ी नृत्य। तो इस तरीके से ये आ, किया जाता है, जैसे कि कोई फूल होता है या कमल का फूल ही है जिसकी पंखुड़ियां बार बार खुल रही हो, बंद हो रही हो, तो इस तरीके से ये नृत्य जो है यह भी गोल घेरे में होता है। इसमें तलवार हाथ में लेकर ये नृत्य किया जाता है। लस्कारिया, बींद, रसाला, रंगमारिया गीत जो है इस नृत्य में गाए जाते हैं।
सरगड़े, कुम्हार, ढोली, भाभी जातियाँ जो है कच्ची घोड़ी नृत्य करने में निपुण हैं, ठीक है? तो ये जो कच्ची घोड़ी नृत्य है, ये विशेषकर विवाह के अवसर पर ही किया जाता है कि पैटर्न बनाने की कला के लिए ये प्रसिद्ध है कच्ची घोड़ी नृत्य और यह एक व्यवसायिक नृत्य है। नेक्स्ट देखिए अग्नि नृत्य। अग्नि नृत्य के बारे में हम लोगों ने पढ़ा था जब हमने बात की थी जसनाती संप्रदाय की, ठीक है? जसनाती संप्रदाय का प्रमुख नृत्य है ये अग्नि नृत्य। कहाँ होता है? बीकानेर के कतरियासर में। जसनाती संप्रदाय के लोग अंगारों के ढेर पर चारों ओर पानी का छिड़काव कर गुरु की आज्ञा से फतेह फतेह करते हुए अग्नि पर नृत्य करते हैं और यह नृत्य भी पुरुषों के द्वारा ही किया जाने वाला नृत्य है। तो ये नृत्य कैसे किया जाता है? अंगारों के ढेर पर चलकर ये नृत्य किया जाता है और साथ में ही फतेह फतेह का ये लोग नारा लगाते हैं। और उन अंगारों के ढेर को जो है क्या कहा जाता है? धूना कहा जाता है, ठीक है? और कई बार तो और भी जो है कठिन काम इसमें करते हैं, जो नर्तक होते हैं वो अंगारों से मतीरा फोड़ना, हल जोतना, ऐसी क्रियाएँ जो है वो करते हैं, ठीक है? और ये जो है जसनाती संप्रदाय के जो जाट सिद्ध कबीले के लोगों के द्वारा किया जाता है। कहाँ किया जाता है? कतरिया सर गाँव में किया जाता है। और विशेष तौर पे याद रखना है कि जसनाती संप्रदाय के लोग जो हैं इस नृत्य को करते हैं। इस नृत्य को महाराजा गंगा सिंह ने संरक्षण प्रदान किया था। कतरियासर, मामलू, डिकमदेसर इन नर्तकों के गाँव हैं। कतरियासर आप याद रखिए अग्नि नृत्य के बारे में। तो ये भी एक क्षेत्रीय नृत्य है, एक क्षेत्र विशेष में ही ये नृत्य किया जाता है। नेक्स्ट देखें ढोल नृत्य। ढोल नृत्य जैसे कि पता चल रहा है, इसमें जो वाद्य यंत्र हम यूज कर रहे हैं वह ढोल है। ढोल बजाते हुए नृत्य करना विशेष तौर पर जालोर में ये नृत्य किया जाता है। और विवाह, जो विवाह होता है, शादी विवाह, तो उस समय ये नृत्य किया जाता है और पुरुषों के द्वारा ही किया जाता है। तो अभी तक हमने जो भी नृत्य पढ़े हैं वो पुरुषों के द्वारा ही किए जाते हैं। कौन कौन से पढ़े हमने? अग्नि नृत्य पढ़ा, वह भी पुरुषों के द्वारा किया जाता है। शेखावटी क्षेत्र का प्रसिद्ध नृत्य जो है गींदड़ नृत्य, कच्छी घोड़ी नृत्य, चंग नृत्य, ये सभी पुरुषों के द्वारा ही किए जाने वाले नृत्य हैं। तो आपके एग्जाम में ऐसे ही एक क्वेश्चन जो है वो बन जाएगा कि इनमें से कौन सा नृत्य जो है वह पुरुषों के द्वारा नहीं किया जाता है, ठीक है, तब आप इनमें से ही आंसर देंगे। विवाह के अवसर पर केवल पुरुषों द्वारा किया जाने वाला नृत्य है और माली, ढोली, सरगना और भील जो जनजाति है वह इस नृत्य को करती है। किसे? ढोल नृत्य को। और इसी नृत्य को व्यावसायिक नर्तकों की पहचान जो है राजस्थान के जो भूतपूर्व मुख्यमंत्री थे जय नारायण व्यास, तो उन्होंने जो है इसको पहचान दिलवाई थी, ठीक है। और हम देखते भी हैं आए दिन कि जब ब्याह होता है तो ढोल जो है लेकर जो लोग आते हैं वो ढोली या भील जाति के पुरुष होते हैं। तो उनके साथ साथ घर वाले जो होते हैं वह भी नाचते हैं, ठीक है? तो वो पैसों के उद्देश्य से ही वो ढोल बजाते हैं और नृत्य करते हैं। और कई बार तो जो पुरुष होते हैं वो अपने मुँह में जो है तलवार लेकर, कुछ हाथों में डंडे लेकर, है ना? या कुछ जो है हाथों में या मुँह में है जो रूमाल जो है वह लगाकर और फिर डांस करते हैं। थाकना शैली में किया जाने वाला वीर रस प्रधान नृत्य है ये ढोल नृत्य। नेक्स्ट देखिए डांग नृत्य। डांग नृत्य जो है वह कहाँ होता है? नाथ द्वारा में किया जाता है। होली के अवसर पर किया जाता है। श्रीनाथ जी के भक्तों द्वारा यह किया जाने वाला नृत्य है और ये एक धार्मिक नृत्य भी है। कौन सा? डांग नृत्य। नेक्स्ट देखिए नाहर नृत्य। तो नाहर जो है वह किसको कहते हैं? शेर को ही कहते हैं। तो भीलवाड़ा में नाहर नृत्य किया जाता है। भीलवाड़ा के मंडल में किया जाने वाला नृत्य है नाहर नृत्य। यह भी होली के अवसर पर किया जाता है। हमने देखा कि होली के अवसर पर जो है कच्छी घोड़ी नृत्य भी हो रहा है, गीनर नृत्य भी किया जाता है, चंग नृत्य भी किया जाता है और ये जो नाग, नाहर नृत्य है यह भी होली के अवसर पर ही होता है। शाहजहां के समय से ये नृत्य प्रारंभ हुआ था। तो इस नृत्य में क्या होता है कि जो पुरुष है वो अपने शरीर के ऊपर जो रुई होती है वो लपेट लेता है, ठीक है? और इसी तरीके से जैसे नाहर होता है उसी तरीके से वह अपने आप को प्रदर्शित करता है और नाचता है। नेक्स्ट देखें बिंदोरी नृत्य। बिंदोरी नृत्य जो है यह झालावाड़ में प्रसिद्ध है और होली और विवाह अवसर पर ये नृत्य होता है। तो इतना ही इसके बारे में याद रखिएगा। नेक्स्ट देखिए बम नृत्य। तो ये बम्ब नहीं है, यह है बम, ठीक है। बम नृत्य जो है वो अलवर भरतपुर में किया जाता है। अलवर भरतपुर का प्रसिद्ध नृत्य है बम नृत्य। और ये नृत्य जो है पुरुषों द्वारा फागुन की मस्ती और नई फ़सल जब आ जाती है तो उस खुशी में होता है। तो यहाँ पर जो नगाड़ा होता है, नगाड़ा तो बड़े नगाड़े को ही क्या कहा गया है? बम कहा गया है, ठीक है। और उस नगाड़े को खड़े होकर दोनों हाथों से दो मोटे मोटे डंडों से इसको बजाया जाता है। इसमें जो है थाली, चिमटा, ढोलक, इसके जो है प्रमुख वाद्य यंत्र भी होते हैं। इसके साथ जो है रसिया गीत जो है लोगों के द्वारा गाया जाता है।
नेक्स्ट देखिए डांडिया नृत्य। तो डांडिया नृत्य मारवाड़ का लोकप्रिय नृत्य है, होली के बाद से शुरू हो जाता है। इसमें पुरुषों द्वारा विभिन्न प्रकार के स्वांग भरकर वृत्ताकार रूप में डंडियों को आपस में टकराते हुए नृत्य करते हैं। तो यहाँ पर 20-25 जो पुरुष होते हैं वो एक टोली बना लेते हैं, दोनों हाथों में डंडे ले लेते हैं, वृत्ताकार जो है नृत्य करते हैं। जिस तरीके से गींदड़ नृत्य हमने देखा था उसी तरीके से, ठीक है। और इसका नाम ही है डांडिया नृत्य, तो इसमें दो डंडे तो होंगे ही। और उसके बाद जो है मैदान में चौक के बीच में सहनाई बजती है, नगाड़े वाले नगाड़े बजाते हैं, गाने वाले गाने गाते हैं। तो हमने अभी क्षेत्रीय नृत्यों के बारे में पढ़ा। अब नेक्स्ट देखिए व्यावसायिक लोक नृत्य, ऐसे नृत्य जिनका उद्देश्य जो है वो पैसा कमाना होता है। तो हमने कच्ची घोड़ी नृत्य देखा था, ढोल नृत्य देखा, जो कि व्यावसायिक नृत्य की श्रेणी में ही आएँगे। इसके अलावा देखिए तेरह ताली नृत्य, भवई नृत्य, कच्छी घोड़ी नृत्य, कालबेलियों के नृत्य, कंजर जाति के नृत्य, कठपुतली नृत्य और भोपों के नृत्य, ये सभी व्यावसायिक लोक नृत्य की श्रेणी में आएँगे। तो नाम तो आप याद रखेंगे, क्षेत्रीय नृत्यों के नाम अलग हैं, याद रखेंगे, व्यावसायिक लोक नृत्यों के नाम अलग हैं। तो चलिए सबसे पहले देखिए तेरह ताली नृत्य। तो कामड़ जाति जो है तेरह ताली नृत्य से बाबा रामदेव जी का यशोगान करती है, ठीक है। और कामड़ की जो महिलाएँ हैं मेले और उत्सवों में तेरह ताली का प्रदर्शन करती है और पैसे कमाती हैं। यहाँ पर महिलाएँ जो हैं कामड़ जाति की नौ मंजीरे दाएँ पांव में बांधती हैं, दो मंजीरे दोनों हाथ की एक एक कोहनी में बांधती हैं और दो मंजीरे दोनों हाथों में बांधती हैं। तो नौ और दो ग्यारह और ग्यारह और दो तेरह, ठीक है। इस तरीके से तेरह मंजीरे बाँध कर करती हैं। और ये जो नृत्य है ये बैठ कर किया जाने वाला नृत्य है। पुरुष जो हैं वो क्या करते हैं, मंजीरा बजाते हैं, तानपुरा बजाते हैं और चौतारा बजाते हैं। तो तीनों वाद्य यंत्रों के बारे में हम पढ़ चुके हैं। मुख्यतः ये नृत्य जो है पोकरण, डीडवाना, उदयपुर, पातरना, गांव पाली यहाँ पर किया जाता है। इसके जो मुख्य कलाकार हैं वह हैं मांगी बाई। मांगी बाई का नाम तो आप याद रखेंगे कि मांगी बाई जो हैं वह प्रमुख नृत्यांगना है तेरह ताली नृत्य की। और इसके अलावा मोहिनी, नारायणी, लक्ष्मण दास जो हैं यह भी इसके प्रमुख नृत्यकार हैं।
फिर देखें व्यावसायिक लोक नृत्य, भवई नृत्य। तो भवई नृत्य एक ऐसा नृत्य है जो कि चमत्कारिता के लिए प्रसिद्ध है, ठीक है, क्योंकि इसमें बहुत ही खतरनाक जो है नृत्य किए जाते हैं। कैसे? जैसे कि कांच के ऊपर जो है चलना और फिर नृत्य करना, और इसके अलावा सर के ऊपर जो है इस तरीके से कलश मटकी रखना जिसमें आग जल रही हो, तलवार के ऊपर खड़े होकर या फिर कांच के गिलास के ऊपर खड़े होकर जो है नृत्य करना। तो ये बहुत ही कठिन नृत्य जो है वो कहा जाता है। तो ये एक व्यावसायिक नृत्य है और इसमें अपनी अदायगी, शारीरिक क्रियाओं के अद्भुत चमत्कार, लयकारी की विविधता के लिए ये नृत्य जो है वो विशेष रूप में लोकप्रिय है। तो इसमें जैसे कि सिर पर सात आठ मटके रखना, ज़मीन पर रखे रूमाल को मुँह से उठाना, तलवार व कांच के टुकड़ों पर नृत्य करना, तो ये भवई नृत्य में किया जाता है। भवई नृत्य भवई जाति द्वारा होता है, उदयपुर संभाग में जो रहती है, ठीक है, उदयपुर संभाग में बसने वाली भवई जाति द्वारा ही भवई नृत्य किया जाता है। रूप सिंह शेखावत, तारा शर्मा, अस्मिता काला, दयाराम कजली, कुसुम, द्रौपदी, ये सभी क्या है, इसके मुख्य कलाकार हैं। याद रखें रूप सिंह शेखावत का नाम कि ये भवई नृत्य से संबंधित है। अस्मिता काला, इनका नाम भी विशेष तौर पर याद रखना है क्योंकि 111 घड़े सिर पर रखने का रिकॉर्ड इन्होंने बनाया था। किसने? अस्मिता काला ने। भवई नृत्य की ये प्रमुख कलाकार हैं। नेक्स्ट जो पुष्पा व्यास हैं वो प्रथम भवाई महिला नर्तक हैं, ठीक है। तो दोनों के नाम आप याद रखेंगे कि पहली जो भवाई महिला नर्तक है उनका नाम है पुष्पा व्यास और सबसे ज्यादा घड़े जो है सर पर रखने का रिकॉर्ड अस्मिता काला ने बनाया था। इसके अलावा रूप सिंह शेखावत का नाम भी भवई नृत्य से है, तो आप ये याद रखें। फिर देखिए चरी नृत्य। तो चरी नृत्य के बारे में हम आगे डिटेल में पढ़ेंगे, तो क्योंकि चरी नृत्य जो है जनजातियों का नृत्य है और ये एक व्यावसायिक नृत्य भी है। याद रखना है चरी नृत्य व्यावसायिक नृत्य भी है जो कि किसका, जनजातियों का नृत्य है, ठीक है। तो विशेष तौर पर जो गुर्जर हैं, गुर्जर जो जनजाति है वो करती है ये नृत्य। कच्छी घोड़ी नृत्य के बारे में हमने देख लिया है, कच्छी घोड़ी नृत्य एक व्यावसायिक नृत्य है। नेक्स्ट देखें कालबेलियों के नृत्य। तो कालबेलियों जो कि सांपों को पकड़ने वाली एक जाति है और यहाँ पर जो नृत्य होते हैं जिसमें संकरिया नृत्य है, पणिहारी नृत्य है, इंडोणी नृत्य है और बांगड़िया नृत्य है, ठीक है। पणिहारी गीत हमने देखा, इंडोणी गीत हमने देखा जो कि पानी भरने को जा रही महिलाएं जब इस तरीके के गीत गाती हैं, ठीक है। तो ये एक तरीके का नृत्य भी है पणिहारी इंडोणी, ठीक है, और संकरिया और बांगड़िया। तो संकरिया नृत्य जो है कालबेलियों का नृत्य है, ये एक युगल नृत्य है, यानी स्त्री पुरुष दोनों के द्वारा किया जाता है और यह प्रेम पर आधारित नृत्य है।
पणिहारी नृत्य यह भी जोड़ों में ही होता है और ढोलक और बांसुरी जो है बजाकर ये नृत्य किया जाता है। इंडोनी नृत्य यह भी युगल नृत्य है और इसमें पुंगी और खंजरी बजाई जाती है। उसके बाद देखिए बांगड़िया नृत्य जो है कालबेलिया महिलाओं द्वारा मांगते समय चंग बजाते हुए ये नृत्य किया जाता है। तो आप यहाँ नाम याद रखेंगे कालबेलियों के नृत्य, संकरिया, पणिहारी, इंडोड़ी और बागड़िया, ठीक है। और विशेष तौर पर ये सभी युगल नृत्य हैं। कालबेलिया नृत्य की प्रमुख कलाकार गुलाबो सपेरा है, ठीक है। कई बार एग्जाम में पूछा गया है कि यूनेस्को ने कालबेलिया नृत्य को अमूर्त विरासत सूची में भी शामिल किया था 2010 में, ठीक है। तब इसकी जो प्रसिद्ध नृत्यांगना थी गुलाबो सपेरा, तो इन्होंने देश विदेश में पहचान जो है दिलाई थी इस नृत्य को। इसके अलावा कमली हैं, कंचन है और राजकी हैं। तो गुलाबो सपेरा का नाम आप याद रखेंगे। तो यहाँ पर गुलाबो सपेरा का नाम तो याद रखेंगे क्योंकि कालबेलिया नृत्य की प्रसिद्ध नृत्यांगना है गुलाबो सपेरा। अगला देखें कंजर जाति के नृत्य। सबसे पहले है चक्री नृत्य। तो चक्री नृत्य गोल गोल घूमकर किया जाने वाला नृत्य ही चक्री नृत्य कहलाता है। ये युवतियों द्वारा किया जाता है। तो अभी तक हमने देखा कि जो नृत्य थे वो सभी पुरुषों द्वारा किए जा रहे थे। वहीं पर हमने कालबेलिया नृत्य में देखा कि युगल नृत्य थे। कौन-कौन से, जिसमें हमने देखा इंडोनी, पणिहारी, बांगड़िया, संकरिया, सभी कालबेलियों के नृत्य थे, जिसमें जो स्त्री पुरुष जो हैं वो दोनों ही नृत्य करते हैं, ठीक है। चक्री नृत्य जो है वो युवतियों द्वारा होता है और यह कोटा बूंदी झालावाड़ यानी हाड़ौती का प्रसिद्ध नृत्य है चक्री नृत्य। कंजर जाति के द्वारा ही ये किया जाता है। युवतियों द्वारा प्रियतम से श्रृंगार की वस्तुएं लाने का अनुरोध करती हैं इस नृत्य में और शांति, फुलवा, फिल्मा इनकी जो है वो प्रमुख कलाकार हैं। धाकड़ नृत्य। धाकड़ नृत्य जो है वह झालावाड़ व वीरा के मध्य हुए युद्ध में झालाबाव की विजय की खुशी में किया जाता है। ढाल, डांग, फरसा हाथ में लेकर जो है ये नृत्य होता है और युद्ध की सभी कलाएं जो है इस नृत्य में दिखाई देती हैं। नेक्स्ट देखें, अभी हम पढ़ रहे हैं व्यावसायिक नृत्य। उसके बाद देखिए कठपुतली नृत्य। कठपुतली नृत्य जो है एक व्यावसायिक नृत्य है, पैसे कमाने के उद्देश्य से ही किया जाता है। और इसमें देखिए लकड़ी की जो बनी हुई कठपुतलियां होती हैं, कठ का अर्थ ही क्या होता है, लकड़ी, और लकड़ी के जो पुतले बनाए जाते हैं, ठीक है, उन्हें धागों से बांधकर उन्हें जो है किसी भी कहानी से जोड़कर उनसे नाच करवाया जाता है, ठीक है। तो लकड़ी, धागे, प्लास्टिक या प्लास्टर ऑफ पेरिस की गुड़ियों द्वारा जीवन के प्रसंगों को अभिव्यक्त व मंचन किया जाता है। तो कठपुतली नृत्य भी एक व्यावसायिक नृत्य है।
नेक्स्ट देखिए भोपों के नृत्य। तो राजस्थान में गोगा जी, पाबू जी, देव नारायण जी, भैरू जी आदि के फड़ के सामने इनकी गाथा का वर्णन करते हुए नृत्य किया जाता है। तो फड़ क्या होता है? फड़ जो है वह इस तरीके से जो है कपड़े की बनी होती है और जिसमें गोगा जी हैं या पाबू जी हैं या देवनारायण जी हैं, इनकी जो है जीवन चरित्र का जो है उसमें चित्रांकन किया जाता है, ठीक है? और इस तरीके से दर्शाया जाता है जिस तरीके से उनका जीवन चला था, ठीक है? स्टार्टिंग से एंड तक उन्होंने क्या-क्या किया था, कौन-कौन से युद्ध में भाग लिया था, कहाँ-कहाँ गए थे, तो वो सभी जो है गीतों के माध्यम से और उन चित्र के माध्यम से उन गाथा का वर्णन किया जाता है और ऐसा करते हुए नृत्य किया जाता है। तो भोपों के द्वारा किया जाता है। गोगा जी, पाबू जी, देवनारायण जी, भैरव जी आदि के पड़ के सामने इनकी गाथा का वर्णन करते हुए नृत्य किया जाता है। तो हमने आज जो है दो नृत्यों के बारे में पढ़ा, क्षेत्रीय नृत्य और व्यावसायिक नृत्य। तो नाम तो आप याद रखेंगे, कौन सा नृत्य जो है वो व्यावसायिक नृत्य है, कौन सा नृत्य जो है वो केवल पुरुषों के द्वारा किया जाता है, कौन सा नृत्य जो है वो केवल महिलाओं के द्वारा किया जाता है, ठीक है। शेखावटी क्षेत्र के कौन-कौन से लोक नृत्य हैं, तो ये सभी आप ध्यान में रखेंगे। तो कुछ विशेष जो लोक नृत्य हैं उनको तो आप याद रखेंगे कि शेखावटी क्षेत्र का प्रसिद्ध लोक नृत्य गींदड़ नृत्य है, पुरुषों के द्वारा किया जाता है, होली के अवसर पर किया जाता है, गोल गोल घेरा लगाकर जो है और ये नृत्य करते हैं। कुछ पुरुष जो है वो महिलाओं के वस्त्र धारण करके जो है, जिनको गणगौर कहा जाता है, नृत्य करते हैं, स्वांग करते हैं, ठीक है। कच्ची घोड़ी नृत्य व्यावसायिक नृत्य भी है, शेखावटी क्षेत्र का नृत्य है और इसमें भी वही विवाह के अवसर पर ये नृत्य जो है वो किया जाता है, ठीक है, पुरुषों के द्वारा किया जाता है। काठ या कपड़े से बनी घोड़ी वो पहन लेते हैं और फिर नृत्य करते हैं। चंग नृत्य चंग बजाते हुए होली के अवसर पर पुरुष ही करते हैं। डांडिया नृत्य जो है, जो कि मारवाड़ का प्रसिद्ध नृत्य है, होली के अवसर पर होता है, पुरुष ही करते हैं उसको। गोल गोल वृत्ताकार घूमते हुए डांड जो है डांडिया लेकर, ठीक है। अग्नि नृत्य बीकानेर में जसनाती संप्रदाय के अनुयायियों द्वारा किया जाता है। फिर हमने ढोल नृत्य के बारे में पढ़ा, जालोर का विशेष जो है बहुत ज्यादा लोकप्रिय नृत्य है ढोल नृत्य, विवाह के अवसर पर होता है। फिर हमने बम नृत्य देखा, भरतपुर अलवर का जो है नृत्य बम नृत्य है, पुरुषों द्वारा ही होता है। और इसके अलावा हमने देखा था भवाई नृत्य, जो कि एक व्यावसायिक नृत्य है, चमत्कारिता के लिए प्रसिद्ध है। तेरह ताली नृत्य, जो कि कामड़ जाति की महिलाओं के द्वारा तेरह मंजरे बांधकर होता है, ठीक है। तो मैंने आप लोगों को रिवाइज करवा दिया है और आप लोग वीडियो को देखा करें, उसके बाद ही इन नोट्स को याद करें। तो चलिए मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, जहां हम जनजातियों के लोक नृत्य पढ़ेंगे। Thank you.